Target with Alok online institute से मैं गौरव निरंजन, आपका भूगोल पर्यावरण का अध्यापक। आगामी परीक्षा जिसका नाम उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा है, जिसकी तैयारी में आ, शायद हर एक युवा लगा हुआ है जिसने बीटीसी और बीएड या डीएलएड की परीक्षा दी है, उत्तीर्ण किया हो। वो सभी का सपना है कि हम अच्छे नंबर के साथ न केवल टीईटी पास करें बल्कि सुपर टेट पास करने के बाद अच्छे रूप से हम शिक्षक बने और समाज को शिक्षित करें। तो जैसा कि माहौल बना हुआ है, ये परीक्षा होने वाली है और अभी कुछ दिन पहले नोटिफिकेशन आया है कि परीक्षा जो आपकी सीटेट का एग्ज़ाम है उसके बाद होगी, तो आपके पास पर्याप्त समय है। हमारे यहाँ सफलतापूर्वक एक बैच संचालित किया जा रहा है जिसमें हमारे टीचर, हमारे सहयोगी टीचर पूरी ऊर्जा के साथ, पूरी मेहनत के साथ पढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ जो हमारा मैनेजमेंट है, जो हमारी टेक्निकल टीम है, उन्हें समय समय पर गाइड कर रही है। पीडीएफ, नोट्स जो भी हो सकता है हमसे, हम सारा कुछ मैटर उन्हें उपलब्ध करा रहे हैं। अभी भी एक मौका है आपके पास, जो भी हमारे इस प्रोग्राम से छूटे रह गए हैं तो स्क्रॉलिंग में जो नंबर चल रहा है आप उस नंबर पर UPTET एंट्री लिखकर सेंड कर सकते हैं। तो आपको हमारे बैच में, ऑनलाइन बैच में जो भी प्रक्रिया है एडमिशन की, वो एडमिशन की प्रक्रिया समझा दी जाएगी और आपको एडमिशन अगर आप लेने के इच्छुक होंगे तो आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। बिल्कुल शुरुआत से बैच चलना प्रारंभ हुआ है, अभी कुछ कक्षाएँ चल रही हैं, धीरे धीरे उसमें कक्षाएँ बढ़ा दी जाएंगी, ठीक ना। तो भूगोल और पर्यावरण पढ़ाने की जिम्मा मेरा है, पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है। पिछले भी आपको मैं कई सारे पीडीएफ या कई सारे क्वेश्चन मैं सॉल्व करा चुका हूँ। पिछला पेपर मैंने सॉल्व कराया था। आप लोगों को वहाँ पर एक डाउट था, क्वेश्चन नंबर आठ मुझे आज भी याद है, मैंने कुछ और पूछा है, आप लोग कुछ और बता रहे हैं। मैंने लिंडमान का नियम नहीं पूछा है, मैंने कुछ और पूछा था, आप लोग आंसर कुछ और दे रहे हैं। उसको अच्छे से समझिएगा और समझिएगा कि मैं क्या समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, ठीक ना। चलिए आज पुनः एक बार 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आपके सामने उपस्थित हूँ मैं, और आइए प्रारंभ करते हैं। बिल्कुल एकदम प्रारंभ से प्रारंभ करते हैं हम, बिल्कुल जीरो लेवल से आपको उठाना चाहते हैं और टॉप तक ले जाएंगे, जिसमें आपका न केवल टीईटी पास होगा बल्कि टीईटी के साथ सुपर टेट भी आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए, तो तैयार हैं आप लोग? चलिए पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, और देखिएगा जल्दबाजी मत कीजिएगा, आराम से सोच समझ के आंसर दीजिएगा, ठीक ना। और जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये न केवल आपका टीईटी परीक्षा के लिए है बल्कि आगामी जो भी परीक्षाएं आप देंगे जिसमें भूगोल और पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन आने वाले हैं, सभी एग्जाम के लिए ये लाभदायक है। ऐसा मत सोचिएगा कि सर हम तो UPTET या UPTET का हमें एग्जाम नहीं देना है तो हम नहीं देखेंगे। सभी लोग देखिएगा, क्योंकि ये परीक्षा है और इस परीक्षाओं में ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कोई भी परीक्षा हो, जैसे आगामी परीक्षा आ रही है आपकी लोअर पीसीएस, क्रैश कोर्स भी पढ़ा है हम लोगों ने, लोअर का बैच भी पढ़ा है सफलतापूर्वक, ठीक ना। तो हो सकता है वहाँ पर भी यहाँ से क्वेश्चन मिल जाए आपको, तो अच्छे से सोच समझ कर आंसर दीजिएगा, ठीक ना। चलिए <coughs> पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ही रहा।
इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। प्रत्येक वर्ष 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2019 की विषय वस्तु क्या थी? विषय वस्तु यानी थीम, विषय वस्तु यानी इंग्लिश में इसको बोलते हैं थीम। हम कोई भी दिवस मनाते हैं तो उसका कोई एक हम विषय रखते हैं, किस विषय पर आधारित है। तो ओजोन दिवस मनाया जाता है और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर। अभी कुछ समय पहले, कुछ दिनों पहले ये व्यतीत हुआ। 16 सितंबर को क्या मनाया जाता है? ओजोन दिवस मनाया जाता है। इसकी विषय वस्तु पूछा जा रहा है। पिछला जो मैंने आपको प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराया था उसमें मैंने ओजोन परत के बारे में कई सारी चीज़ें बताई थी आपको। ओजोन परत हमारी जो ओजोन परत है या जिस मंडल में पाई जाती है, इस मंडल का नाम है समताप मंडल। इस मंडल का नाम क्या है? तो इस मंडल का नाम है समताप मंडल। समताप मंडल में पाई जाती है ओजोन परत। और ओजोन परत करती क्या है? सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट परावैग्निक किरणों को परावैग्निक किरणों को अवशोषित कर लेती है। सूर्य से आने वाली परावैग्निक किरणों को ये अवशोषित कर लेती है ओजोन परत, ठीक ना। तो ओजोन परत का ये महत्व है। ओजोन परत के संरक्षण के लिए ही एक समझौता भी किया गया था 1987 में, जिसका नाम था मॉन्ट्रियल समझौता, ठीक ना। आइए तो यहाँ पर चर्चा करते हैं 2019 करंट का क्वेश्चन, विषय वस्तु क्या थी? तो इसकी जो विषय वस्तु थी वो थी ग्रीनिंग एंड ब्लू, हरा एवं नीला। ग्रीनिंग एंड ब्लू ए 2019 में जो ओजोन दिवस मनाया गया उसकी ये थीम थी, ठीक ना। ग्रीन एंड ब्लू इसकी थीम थी 2019 में जो आपका ओजोन दिवस मनाया गया। आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक ना। कब मनाया जाता है ओजोन दिवस? 16 सितंबर को। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला तो सिंपल था, दूसरा बताइएगा। ये पर्यावरण से संबंधित एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और अधिकांश लोग इसका आंसर जानते भी होंगे। झूमिंग कृषि क्या है? क्वेश्चन है अगला आपके सामने, झूमिंग कृषि क्या है? ऑप्शन ए है कृषि की एक आधुनिक पद्धति है, स्थान परिवर्तित करके कृषि करने की पद्धति है, एक से अधिक फसलों को का उत्पादन करने की पद्धति है, या उपरोक्त सभी। तो आपको इसका सही आंसर बताना है। झूमिंग हिंदी में इस झूमिंग कृषि जो है वो स्थानांतरण कृषि का एक नाम है। हमारे जो पूर्वोत्तर भारत है, पूर्वोत्तर भारत की बात करें, पूर्वोत्तर भारत जिसको हम इंग्लिश में नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, आपका असम है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है, त्रिपुरा है, ये वाले इस, इस रीजन को हम पूर्वोत्तर भारत या नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम पूर्वोत्तर भारत और इंग्लिश में सी को हम नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। यहाँ के लोग आर्थिक सामाजिक दृष्टिकोण से बहुत ही पिछड़े हुए हैं। यहाँ पर खेती की आधुनिक पद्धतियाँ नहीं हैं। स्थान बदल बदल के लोग कृषि करते हैं और स्थान बदल बदल के कृषि करने की विधि को स्थानांतरणशील कृषि कहते हैं। लेकिन पूर्वोत्तर भारत में स्थानांतरणशील कृषि को ही एक क्षेत्रीय भाषा में नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया झूमिंग कृषि। तो झूमिंग कृषि क्या है? स्थान परिवर्तित करके कृषि करने की पद्धति। एक तो क्वेश्चन ये हो गया दूसरा क्वेश्चन इसी में ये याद रख लीजिएगा कि झूमिंग कृषि भारत के किस क्षेत्र में की जाती है? तो झूमिंग कृषि भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में की जाती है, उत्तर पूरब दिशा में, पूर्वोत्तर क्षेत्र में की जाती है या पूर्वोत्तर भारत में की जाती है। कौन सी कृषि? झूमिंग कृषि, स्थानांतरणशील कृषि का एक क्षेत्रीय नाम है, ठीक ना? क्लियर है? आइए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं, ठीक ना? क्वेश्चन कराने को मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं स्क्रीन पर, लेकिन इस क्वेश्चन से कम से कम दो और अधिक से अधिक चार से पांच क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक ना? चलिए अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर है। निम्न में कौन सही सुमेल नहीं है? आपकी जो परीक्षाएं होती हैं उन परीक्षाओं में मैंने अधिकांश बार देखा है ऐसा, और मैं भी खुद कंप्यूटर हूं, एग्जाम में भी देता हूं, देखा है कई बार कि दिवस पूछ लिए जाते हैं। गौरैया दिवस जैसे उत्तर प्रदेश में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, उत्तर प्रदेश की परीक्षा में गौरैया दिवस कब मनाया जाता है, उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस कब मनाया जाता है, उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है। चूंकि हम पर्यावरण पढ़ रहे हैं इसलिए मैंने पर्यावरण से संबंधित यहाँ पर पांच दिवसों को लिखा है और इनमें से एक कोई सही सुमेल नहीं है। तो आपको यही बताना है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेल नहीं है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है, जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है, जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, टाइगर दिवस 30 जुलाई को मनाया जाता है। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा सही सुमेल नहीं है। तो टाइगर दिवस, जो टाइगर दिवस है, टाइगर दिवस आपका जो है, ये शायद मैं पिछली वाली क्लास में पढ़ाया था कि प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर बाघों की यानी टाइगरों की गणना की जाती है। अभी कुछ दिन समय पहले गणना जो 2018 में की गई थी उसके आंकड़े प्रकाशित किए गए थे 29 जुलाई को। कब किए गए थे? 29 जुलाई। और 29 जुलाई को टाइगर से संबंधित आंकड़े इसलिए प्रकाशित किए गए थे क्योंकि 29 जुलाई को ही हम कौन सा दिवस मनाते हैं? 29 जुलाई को हम टाइगर दिवस मनाते हैं। तो इसमें कौन सा सही सुमेल नहीं है? तो टाइगर दिवस वाला सही सुमेल नहीं है। टाइगर दिवस जो आपका है वो कब मनाया जाता है? तो टाइगर दिवस आपका 29 जुलाई को मनाया जाता है, जबकि यहाँ पर 30 जुलाई लिखा है, तो यही इसका गलत हो जाएगा, यानी इस क्वेश्चन के संदर्भ में यह सही हो जाएगा, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर क्या हो जाएगा? टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? 29 जुलाई को, यहां पर ही गलत लिखा हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमेशा आता है और अधिकांश बार गलत हो जाता है। अधिकांश बार ये क्वेश्चन गलत करके आते हैं आप लोग, गलत। चलिए देखिएगा, कह रहा है स्वास्थानीय संरक्षण की निम्न में से कौन सी विधि नहीं है? स्वास्थानीय संरक्षण की निम्नलिखित में से कौन सी विधि नहीं है? तो संरक्षण, हम किसी भी जीव जंतु या किसी भी पेड़ पौधे को संरक्षण तब देते हैं जब उस पर किसी भी प्रकार का कोई संकट हो। हम किसी भी जीव जंतु या पेड़ पौधे को संरक्षण तब देते हैं जब उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई संकट हो। तो संरक्षण देने की दो विधियां बताई गई।
जैव विविधता या जीव जंतु और जैव विविधता के अंतर्गत हमारे जीव जंतु और पेड़ पौधे दोनों आते हैं। तो जीव जंतु या पेड़ पौधों के संरक्षण से संबंधित क्या बताई गई हैं? दो विधि बताई गई हैं। पहली विधि का नाम है स्वस्थानीय संरक्षण की विधि, स्वस्थानीय संरक्षण की विधि, और दूसरे का नाम है बाह्य स्थानीय संरक्षण की विधि। बाह्य स्थानीय, स्वस्थानीय और कौन सा स्थानीय? बाह्य स्थानीय संरक्षण की विधि। स्वस्थानीय संरक्षण, स्वस्थानीय संरक्षण यानी स्वस्थान, अपने स्थान। यदि किसी जीव जंतु को अपने स्थान पर ही संरक्षण दिया जाए, अपना स्थान मतलब जो उसका निवास स्थान है, यदि उसके निवास स्थान पर ही हम किसी जीव जंतु या पेड़ पौधे को संरक्षण दे देते हैं तो इस विधि को नाम दिया जाता है स्वस्थानीय संरक्षण की विधि। और यदि किसी जीव जंतु को उसके निवास स्थान से उठाकर या उसके निवास स्थान से पृथक करके किसी दूसरी जगह पर यदि उसको संरक्षण दिया जाता है तो संरक्षण की इस विधि को नाम दिया जाता है बाह्य स्थानीय संरक्षण। समझ में आई बात? बाह्य स्थानीय संरक्षण का एक उदाहरण है चिड़ियाघर। चिड़ियाघर किसी का घर नहीं है, कहने को नाम लिखा है चिड़ियाघर, लेकिन किसी का घर नहीं है। अगर आप लोगों में से कोई चिड़ियाघर गया हो तो बताइएगा, क्या चिड़ियाघर किसी का घर है? नहीं। हम अन्य दूसरे स्थानों से टाइगर को पकड़ के लाए, यहाँ पे रख दिया, हाथी को पकड़ के लाए, यहाँ पे रख दिया, यहाँ पे मगरमच्छ रख दिए, यहाँ पर हमने जिराफ रख दिया, यहाँ पर हमने कंगारू रख दिए, यानी अलग-अलग स्थान से हम जीव जंतुओं को उठाकर लाए और एक स्थान पर आकर उनको संरक्षण दे दिया। क्या ये चिड़ियाघर है जो है वो किसी भी जीव जंतु का प्राकृतिक आवास है? क्या यहाँ पर कोई जीव जंतु पहले से पाया जा रहा था? नहीं, बल्कि हम अलग-अलग स्थानों से उठाकर लाए और एक स्थान पर इनको संरक्षण दे दिया। तो अलग-अलग स्थान से उठाकर लाए गए जीव जंतुओं को एक स्थान पर जब हम संरक्षण दे देंगे तो इस विधि को नाम दे दिया गया बाह्य स्थानीय संरक्षण। क्या नाम दे दिया गया? इस विधि को नाम दे दिया बाह्य स्थानीय संरक्षण। तो राष्ट्रीय पार्क स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण है, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण है, चिड़ियाघर, चिड़ियाघर स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण नहीं है, बल्कि चिड़ियाघर जो है वो बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण है। तो इसमें यही वाला क्वेश्चन क्या हो जाएगा, यही वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बताइए बात समझ में आई? तो क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया क्वेश्चन था कि कौन सा स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण नहीं है, तो चिड़ियाघर इसका उदाहरण नहीं है। यानी चिड़ियाघर किसका उदाहरण है? तो चिड़ियाघर बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण है, बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण। चलिए क्वेश्चन नंबर चार के बाद क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिएगा। ए भारत और भारत के साथ साथ विश्व में कुछ घास के मैदान हैं और पूछा जा रहा है कि इन घास के मैदानों में सही सुमेल करना है इनका मैं, ठीक ना। हमने इंडेक्स नहीं दिया है, यहीं पर हम सही सुमेल कर लेंगे। देखिएगा तो जो पंपास, ये तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया, पंपास घास के मैदान किस देश में पाए जाते हैं? तो पंपास जो घास के मैदान है वो जिस देश में पाए जाते हैं उस देश का नाम है अर्जेंटीना। क्या नाम है? अर्जेंटीना। मकर रेखा के नीचे पाए जाते हैं, यानी उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाए जाते हैं।
वेल्ड, जो वेल्ड घास के मैदान है ये साउथ अफ्रीका में पाए जाते हैं, दक्षिण अफ्रीका में पाए जाते हैं, ठीक ना। उसके बाद सेलवास, सेलवास अमेजन नदी के क्षेत्र में पाए जाने वाले घने जंगल हैं, अमेजन नदी के क्षेत्र में विषुवत रेखा के समीप। और अमेजन नदी विश्व के मात्र दो देशों से होकर बहती है, एक का नाम पेरू है और दूसरे का नाम ब्राजील है। तो, तो सेलवास कहाँ पाए जाएंगे? घने जंगल है, अमेजन नदी के क्षेत्र में पाए जाते हैं। और अगर देश का नाम पूछे तो किस देश में पाए जाते हैं? ब्राजील। अब बचा कौन? पयाल। पयाल या बुग्याल घास के मैदान उत्तर प्रदेश के उत्तराखंड राज्य में पाए जाते हैं। तो इसका उत्तर कहीं कहीं पर उत्तराखंड में मिलता है, कहीं कहीं पर उत्तरांचल भी मिलता है, ठीक है ना। तो उत्तरांचल, तो अगर हमें यहाँ पर उत्तरांचल से संबंध नहीं है, यहाँ पर हमें एक देश मिला, देश का नाम क्या है? भारत। तो इसका सही सुमेल हो जाएगा भारत। तो पंपास अर्जेंटीना में, वेल्ड घास के मैदान दक्षिण अफ्रीका में, सेलवास ब्राजील में और पयाल जो है वो कहाँ पर पाए जाते हैं? वो आपके भारत में पाए जाते हैं। कहाँ पर पाए जाएंगे? भारत में। तो क्वेश्चन नंबर पाँच समझ में आई बात? चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच के बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए समझते चलिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी परीक्षा में यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर आ, हमारा जो मंत्रालय है उसके द्वारा आ, वन रिपोर्ट जारी की जाती है। और वन रिपोर्ट जारी तो मंत्रालय करता है, लेकिन वनों का जो सर्वेक्षण करता है उस संस्थान का या उस विभाग का नाम भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग। भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग। तो पूछा जा रहा है आपसे भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग जो वनों की गणना करता है, काउंटिंग करता है, इसका मुख्यालय कहाँ है या भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग विभाग कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर पूछ रहा है, इसका हेडक्वार्टर्स पूछा जा रहा है। तो इसका हेडक्वार्टर्स अमूमन हर एक को पता होगा, देहरादून में है और प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर हमारी भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट जारी की जाती है। पंद्रहवें वन स्थिति रिपोर्ट 2017 में जारी की गई थी, अब 2019 में जारी की जाएगी और उस बीस में प्रकाशित किया जाएगा, ठीक ना। तो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा देहरादून। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? देहरादून। क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा। <coughs> आपके एग्जाम में दर्रे भी पूछे जाते हैं। पिछली बार UPTET के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था, नाथुला दर्रा किस राज्य में है? मैंने पढ़ाया था क्लास में नाथुला दर्रा और गलत करके चले आए। नाथुला दर्रा किस राज्य में है, पिछली बार पूछा गया था। यहाँ पर मैंने नीतीला पूछा, नीतीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? नीतीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। ये उत्तराखंड की सीमा पर है। तो उत्तराखंड से जो लोग भी तिब्बत मानसरोवर की यात्रा के लिए जाते हैं वो इसी दर्रे को पार करके जाते हैं। तो नीतीला दर्रा भारत के जिस राज्य में है उस राज्य का नाम क्या है? तो भारत के जिस राज्य में है उस राज्य का नाम है उत्तराखंड, नीतीला, ठीक ना। नीतीला, मानाला, लिपुलेख, ठीक है, ठीक है ना।
चलिए अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर सात के बाद क्वेश्चन नंबर आठ। यहाँ पर मैंने बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन डाले हैं, ये पूछे गए हैं विगत परीक्षाओं में। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क केबुल लामजाओ स्थित है। हमारे जो राष्ट्रीय पार्क हैं, पहले इन राष्ट्रीय पार्कों की संख्या 2018 में भारत में 2018 में 2018 में भारत में राष्ट्रीय पार्कों की संख्या 103 थी, लेकिन वर्तमान समय में भारत में राष्ट्रीय पार्कों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान समय में भारत में राष्ट्रीय पार्कों की संख्या 105 है। कितनी है? 105 है। और उन 105 राष्ट्रीय पार्कों में मणिपुर की लोकटक झील एक झील है, झील का नाम है लोकटक झील, और ये लोकटक झील जिस राज्य में उस राज्य का नाम मणिपुर। इस लोकटक झील के अंदर एक बगीचा है, और जो बगीचा है यानी जो राष्ट्रीय पार्क है, उस राष्ट्रीय पार्क का नाम है केबुल लामजाओ। यह विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। यह विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है, पानी के अंदर तैर रहा है। और ये क्यों तैर रहा है, इसके ऊपर रिसर्च चल रही है, हमारे वैज्ञानिक इस पर शोध कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं। तो विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में? मणिपुर। और किस झील में है? तो अगर आपसे झील पूछा जाए तो आप झील का नाम बता दीजिएगा किस झील में है, तो यह लोकटक झील में है। किस झील में है? लोकटक झील में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ के बाद क्वेश्चन नंबर नौ पूछ रहा है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किसका अपचयन होता है? अपचयन, दो शब्द याद रखना है आपको, अपचयन और उपचयन। अपचयन का मतलब होता है रिडक्शन इंग्लिश में, और उपचयन का इंग्लिश में मीन्स होता है ऑक्सीडेशन, ठीक ना। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया six C O two plus बारह एच टू ओ, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में यह क्रिया करते हैं, सनलाइट की उपस्थिति में, और निर्माण करते हैं C six H twelve O six plus छः ऑक्सीजन के अणु निकलते हैं और साथ ही साथ जल निकल जाता है, छः अणु जल के निकल जाते हैं। इस प्रक्रिया को, ये जो रिएक्शन मैंने लिखी प्रकाश संश्लेषण की है, तो अपचयन का मतलब होता है ग्रहण करना। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण कर रहे हैं या बाहर निकाल रहे हैं, तो ये तो ग्रहण कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को यहाँ से क्या करते हैं, बाहर। तो बाहर निकालने की प्रक्रिया को इंग्लिश में ऑक्सीडेशन कहते हैं, ऑक्सीडेशन, ठीक ना। और ऑक्सीडेशन को हिंदी में बोलते हैं उपचयन, जबकि जो ग्रहण कर रहे हैं, ग्रहण करने की प्रक्रिया को इंग्लिश में रिडक्शन बोलते हैं, रिडक्शन, और रिडक्शन को हिंदी में बोलते हैं अपचयन। तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है और गलत कर देते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किसका अपचयन होता है तो अपचयन, यहाँ पर अपचयन ही पूछा जा रहा है, यानी ग्रहण किसको किया जा रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड को। और उपचयन अगर पूछेगा यानी ऑक्सीडेशन किसका किया जा रहा है तो ऑक्सीडेशन ऑक्सीजन का। और इसी ऑक्सीजन को मानव यानी जीव जंतु ग्रहण करेंगे और फिर हम कार्बन डाइऑक्साइड निकालेंगे, एक कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करेंगे, फिर से ऑक्सीजन निकालेंगे। यही प्रक्रिया चलती रहती है। इसी प्रक्रिया में पेड़ पौधे अपने भोजन का भी निर्माण कर लेते हैं और हमें साथ ही साथ ऑक्सीजन भी मिल जाती है। बोलिए, इतनी बात क्लियर है? चलिए आइए क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं हम लोग। ये रहा क्वेश्चन दस, पूछ रहा है, ये हमने भारत की प्राकृतिक वनस्पति से क्वेश्चन लिया हुआ है और क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे कि किस वनस्पति की जड़ें, किस वनस्पति की जड़ें सर्वाधिक लंबी पाई जाती हैं? किस वनस्पति की जड़ें सर्वाधिक लंबी पाई जाती हैं? पतझड़ वनस्पति की, सदाबहार वनस्पति की, मैनग्रोव वनस्पति की या कटीली वनस्पति की? कटीली वनस्पति की, ठीक ना। तो आंसर सही इसका क्या है? इसका सही आंसर है कटीली वनस्पतियों की जो जड़ें हैं वो सर्वाधिक लंबी पाई जाती है। कटीली वनस्पति का विकास भारत में ऐसे स्थानों पर होता है जहां पर वर्षा अत्यंत कम होती है। वर्षा क्या है? वर्षा क्या होती है? अत्यंत कम होती है। वर्षा अत्यंत कम, और अत्यंत कम वर्षा होने के कारण, अत्यंत कम वर्षा होने के कारण, समझिएगा, अत्यंत कम वर्षा होने के कारण जब जड़ों को, पौधों की जड़ों को पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं मिल पाता है तो जड़ है, जड़ जो है वो पानी की तलाश में, पानी की तलाश में दूर दूर तक चली जाती हैं, यानी पानी की तलाश में जड़ें बहुत अधिक क्या हो जाती हैं, लंबी हो जाती हैं। तो सही आंसर हो जाएगा कटीली वनस्पति। कटीली वनस्पति की जड़ें लंबी क्यों पाई जाती हैं, आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आप कहेंगे पानी की तलाश में वर्षा कम होती है ऐसे स्थानों पर ये पाई जाती है, इसलिए पानी की खोज में, पानी की तलाश में दूर दूर तक क्या होती हैं, फैल जाती हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कटीली वनस्पति। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कटीली वनस्पति। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दस के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। देखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हालांकि मैंने क्लास नोट्स में जो भी हमारे यहाँ पढ़ रहे हैं उनको मैंने क्वेश्चन पढ़ाया हुआ है, बस यहाँ पर क्या हुआ मैंने थोड़ा इसका डेफिनेशन चेंज कर दिया। देखिएगा निम्नलिखित बहुपक्षीय सम्मेलन, इसको थोड़ा और ब्रॉड कर लेते हैं, बड़ा कर लेते हैं इसको। हाँ चलिए अब दिख रहा है, लिखा है निम्नलिखित बहुपक्षीय, बहुपक्षीय मतलब जहां पर दो पक्ष ना हो कई सारे पक्ष हो। अगर दो पक्ष होते हैं तो दो पक्षीय वार्तालाप भाई दो पक्षों में हो सकती है, कम से कम दो पक्षों में, और जब अधिक पक्ष होते हैं तो बहुपक्षीय। निम्नलिखित बहुपक्षीय सम्मेलन में से कौन सा स्थायी, कौन सा स्थायी कार्बनिक प्रदूषक से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करने के लिए है? यानी सीधी शब्दों में पूछा जा रहा है कि यहाँ पर चार सम्मेलनों के नाम लिखे हुए हैं। इन सम्मेलनों में वह कौन सा सम्मेलन है जहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन की कमी को कम करने की बात की गई? ऑप्शन ए है बोन सम्मेलन, ऑप्शन दूसरा है स्टॉकहोम सम्मेलन, रॉटरडम सम्मेलन और बेसल सम्मेलन, ठीक ना। तो इसका सही आंसर है स्टॉकहोम सम्मेलन। सन 1972 में पर्यावरण से संबंधित पहला सम्मेलन जो हुआ था वो स्टॉकहोम में ही हुआ था 1972 में, और यह सम्मेलन 5 जून 1972 को बुलाया गया था, इसलिए प्रत्येक वर्ष हम 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। इसलिए प्रत्येक वर्ष हम 5 जून को क्या मनाते हैं? 5 जून को हम विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। तो इसी सम्मेलन में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन पर रोक लगाने की भी बात की गई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्टॉकहोम सम्मेलन। आपसे ये भी पूछ सकता है कि स्टॉकहोम सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था? स्वीडन में। किस देश में आयोजित किया गया था? यूरोप का एक शहर है स्वीडन, बल्कि स्टॉकहोम जो है वो स्वीडन की राजधानी है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर हो गया ये। चलिए इसके आगे बढ़ जाते हैं। कौन सा था? ग्यारह बारह क्वेश्चन देखिएगा। मैट्रिक्स रिकॉर्ड, ए मैट्रिक्स रिकॉर्ड एक पुस्तक है। मैट्रिक्स एक पुस्तक है, इसमें रिकॉर्ड किया जाती है, कुछ बातों को इसमें रिकॉर्ड किया जाती है, वही आपसे पूछा जा रहा है। मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड किसका रजिस्टर है? यानी एक ऐसा रजिस्टर जिसमें किसी चीज़ को हम आ, लिखते हैं या किसी चीज़ को हम यहाँ पर संग्रहित करते हैं, वह वस्तु पूछी जा रही है या वह गतिविधि पूछी जा रही है कि आखिर हम इस रजिस्टर में किसको संकलित करते हैं, किसका लेखा जोखा रखते हैं। खतरे में स्थित विदेशी प्रजातियों को लिखते हैं इस रजिस्टर में हम। खतरे में स्थित वन्य वन्य प्रजातियों, वन्य प्रजातियों का मतलब होता है जंगलों में रहने वाले जीव जंतुओं को हम वन्य प्रजाति कहते हैं। ऑप्शन सी है मानव जनित गतिविधियों के तहत खतरे में जलीय स्थान को रखते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड रजिस्टर है इसमें हम मानव गतिविधि से, मानव गतिविधि से जलीय स्थान, ऐसे जलीय स्थान जो मानव गतिविधि के कारण उन पर किसी भी प्रकार का कोई खतरा होता है तो उन, उन खतरों, उन स्थानों को हम इस पुस्तक में संकलित करते हैं। ये बिल्कुल नया क्वेश्चन है। मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड रजिस्टर में हम मानव जनित गतिविधियों के तहत खतरे में जलीय स्थानों को संकलित करते हैं या उनको मेंटेन करते हैं, रजिस्टर में लिखते हैं, ठीक ना। तो इस मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड या मॉन्ट्रिक्स रजिस्टर भी पूछ सकता है आपसे, इसका संबंध किससे? मानव जनित गतिविधियों के तहत खतरे में जो जलीय स्थान है उनको इसमें हम संकलित करते हैं, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी से कोयले की खान में काम करने वाले मजदूरों की उम्र कम हो जाती है और उस बीमारी को ब्लैक लंग्स कहा जाता है। यानी अगर कोई व्यक्ति कोयले की खदानों में लगातार काम करता रहेगा तो उसके लंग्स, ब्लैक लंग्स का मतलब होता है उसके लंग्स में कमी आने लगती है, उसे सांस लेने में समस्या होने लगती है, दमा जैसी बीमारी भी उत्पन्न होने लगती है। तो उस बीमारी का नाम पूछा जा रहा है। न्यूमो नेमोकोनियोसिस, प्रगतिशील विकास, फाइब्रोसिस, मेसोथोलियोमा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ये रहा न्यूमोकोनियोसिस। एक ऐसी बीमारी होती है जो कोयले की खदानों में काम करने वाले मजदूरों में होती है, वहाँ पर काम करने वाले मजदूरों में हो जाती है और इसमें सांस लेने में समस्या होती है। इतना ज़्यादा अंदर कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है कि जो फेफड़ा होता है वो फेफड़ा पूरा का पूरा ब्लैक पड़ जाता है। इसलिए यहाँ पर एक नाम यूज किया जाता है इस बीमारी का, ब्लैक लंग्स। ब्लैक लंग्स काला फेफड़ा, काला काले जो फेफड़ा होते हैं वो हमारे पूर्ण रूप से काले पड़ जाते हैं, ठीक ना। तो बीमारी ब्लैक लंग्स को हम अन्य किस नाम से जानेंगे? न्यूमोकोनियोसिस, न्यूमोकोनियोसिस, ठीक ना। ये बिल्कुल नया क्वेश्चन है, मैंने नया क्वेश्चन डाला है एकदम, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देख लीजिएगा। भारतीय वन्यजीव बोर्ड का चेयरमैन कौन होता है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने ऐसे ही डाल दिया, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। जल्दी से कमेंट करके आंसर बताइएगा। भारतीय वन्यजीव बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारतीय वन्यजीव बोर्ड का जो चेयरमैन है वो चेयरमैन भारत का प्रधानमंत्री होता है। कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री। इसका क्या होता है? इसका चेयरमैन होता है। तो चौदह का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह के बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। चलिए अच्छे से सोचिए, समझिए और इसका आंसर दीजिएगा। पहले आप आंसर दीजिएगा फिर हम देते हैं। लिखा है उच्च श्रेणी के उपभोक्ता ऊर्जा प्राप्त करते हैं। उच्च श्रेणी के उपभोक्ता, उच्च श्रेणी के उपभोक्ता किसे कहा जाता है? तो उच्च श्रेणी के उपभोक्ता, अगर उपभोक्ताओं में बात करें तो उपभोक्ता तीन प्रकार के होते हैं। देखिएगा मैं यहाँ पर एक फूड चेन बना रहा हूँ, इसको समझने की प्रयास कीजिएगा, समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ उत्पादक हो गया, उत्पादक को कौन ग्रहण करेगा? उत्पादक को ग्रहण करेगा उपभोक्ता। कौन सा उपभोक्ता ग्रहण करेगा उत्पादक को? तो उत्पादक को प्राथमिक उपभोक्ता ग्रहण करता है। इस प्राथमिक उपभोक्ता को, प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीयक उपभोक्ता ग्रहण करता है, द्वितीयक उपभोक्ता। और इस द्वितीयक उपभोक्ता को कौन ग्रहण करता है? तो द्वितीयक उपभोक्ता को कौन ग्रहण करता है? तो द्वितीयक उपभोक्ता को तृतीयक, तृतीयक उपभोक्ता ग्रहण करता है। कौन ग्रहण करता है? तृतीयक उपभोक्ता, ठीक ना।
अब कह रहा है कि उच्च श्रेणी के उपभोक्ता ऊर्जा प्राप्त करते हैं, तो उच्च श्रेणी का मतलब तृतीयक, तो तृतीयक किससे ग्रहण करेगा ऊर्जा अपनी? तृतीयक ऊर्जा अपनी ग्रहण करेगा उपभोक्ता से। कौन से उपभोक्ता से? द्वितीयक, केवल द्वितीयक उपभोक्ता। तो केवल द्वितीयक से तो नहीं करता। उदाहरण के तौर पर मान लीजिएगा उत्पादक में मैंने यहाँ पर घास लिखा, प्रथम उपभोक्ता में हमने यहाँ पे टिड्डा लिखा, द्वितीयक उपभोक्ता में हमने मान लीजिएगा मेढक लिखा, और तृतीयक उपभोक्ता में मान लीजिएगा हमने यहाँ पे सर्प लिखा। हमने क्या लिखा? सर्प। तो सर्प मेढक से भी अपना भोजन ग्रहण कर सकता है और सर्प टिड्डा से भी अपना भोजन ग्रहण कर सकता है। या इसको हम मिटाकर इसको दूसरे तरीके से और समझा सकते हैं। हम दूसरे तरीके से देखिएगा, हम ऐसे भी समझा सकते हैं, पेन चेंज कर लेते हैं। हम ऐसा भी समझा सकते हैं कि मान लीजिएगा उत्पादक के अंतर्गत हो गया हमारा शैवाल, उत्पादक के अंतर्गत मान लीजिएगा हो गया हमारा शैवाल, उपभोक्ता के अंतर्गत हो गया हमारा छोटी मछली, प्रथम उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता के अंतर्गत हो गया हमारा बड़ी मछली, बड़ी मछली, और तृतीय उपभोक्ता के अंतर्गत हो, हो गया हमारा बगुला। तो ये बताइए, बगुला बड़ी मछली को भी भोजन के रूप में ग्रहण कर सकता है और बगुला बड़ी मछली के साथ साथ छोटी मछली को भी ग्रहण कर सकता है। यानी जो उच्च उपभोक्ता होगा यानी तृतीयक उपभोक्ता, वह प्राथमिक उपभोक्ता से भी अपना भोजन ग्रहण कर सकता है और वह द्वितीयक उपभोक्ता से भी अपना भोजन ग्रहण कर सकता है। तो प्राथमिक एवं द्वितीयक दोनों से उच्च श्रेणी के उपभोक्ता ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं, यानी भोजन को प्राप्त कर सकते हैं। बोलिए, बात समझ में आई? चलिए, हो गया ना। तो उच्च श्रेणी के उपभोक्ता हमेशा याद रखिए, तृतीयक श्रेणी के उपभोक्ता द्वितीयक से भी भोजन प्राप्त कर सकते हैं और प्राथमिक से भी अपना भोजन प्राप्त कर सकते हैं, यानी मांसाहारी होते हैं। चलिए पंद्रह के बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिएगा। पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस निम्न ग्रीन सॉरी ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैस प्रमुख है? तो कौन सी, इनमें से कौन सी गैस प्रमुख है? SO2, CO2, N2, CO। Green house में सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस प्रभाव कौन सी गैस प्रमुख है? अच्छा, थोड़ा क्वेश्चन अजीब लग रहा है, ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैस प्रमुख है? तो प्रमुख तो देखिएगा SO2 भी है आपकी, SO2 भी प्रमुख है और प्रमुख तो आपकी CO2 भी है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को थोड़ छोड़ दीजिएगा, ये आपके विवेक पर आधारित है, आपको जो भी इसका सही समझना हो, ठीक ना। चलिए इस क्वेश्चन को मैं छोड़ देता हूं। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिएगा, निम्न में से कौन सा तट वृष्टि छाया प्रदेश का उदाहरण है? मैंने भूगोल से उठाया है, वृष्टि छाया प्रदेश। देखिएगा भारत में जो अधिकांश वर्षा होती है वो पर्वतों के सहारे होती है और पर्वतों के सहारे होने वाली वर्षा को हम पर्वतीय वर्षा कहते हैं। पर्वतों के सहारे होने वाली वर्षा को हम पर्वतीय वर्षा कहते हैं। भारत में जब मानसून आता है तो ये मान लीजिएगा आपका केर, ये आपका भारत का मानचित्र है, यहाँ पर केरल है और यहाँ पर कौन सा राज्य है? तो यहाँ पर तमिलनाडु है। यहाँ पे केरल है और यहाँ पे कौन सा है? यहाँ पर तमिलनाडु है। यहाँ पर कुछ पर्वत हैं, जैसे नीलगिरी है, अन्नामलाई है, कार्डमम है। जब मानसून बंगा, अरब सागर से जब मानसून आता है तो यह केरल और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित जो पर्वत हैं, यह क्या करते हैं? इस मानसून को आगे बढ़ने से रोक लेते हैं। और यह यहाँ पर तो वर्षा करते हैं, लेकिन इस वाले क्षेत्र में वर्षा नहीं हो पाती है। तो ऐसा क्षेत्र जहाँ पर वर्षा ऋतु में वर्षा ना हो पाए तो ऐसे क्षेत्र को हम वृष्टि छाया प्रदेश कहते हैं। तो ऐसे क्षेत्र को हम वृष्टि छाया प्रदेश कहते हैं, वृष्टि छाया क्षेत्र कहते हैं। ये वाला जो तट है, तमिलनाडु का यह जो तट है, तमिलनाडु के इस क्षेत्र को एक नाम दिया जाता है और तमिलनाडु के इस क्षेत्र को नाम दिया जाता है कोरोमंडल, जबकि केरला का जो तट है, इस केरल के तट को एक नाम दिया जाता है और नाम दिया जाता है मालाबार। तो क्वेश्चन आपसे ऐसा ही पूछ सकता है कि जब मानसून आता है भारत में तो सबसे पहले किस तट पर वर्षा करेगा? केरल में वर्षा करेगा। और केरल का जो तट है, उस तट को हम किस नाम से जानते हैं? मालाबार तट के नाम से जानते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपसे ऐसा ही पूछ सकता है कि भारत में वह कौन सा तट है जो वर्षा ऋतु में सूखा रह जाता है, यानी वर्षा ऋतु में वर्षा नहीं हो पाती है। तो ऐसा क्षेत्र जहाँ पर वर्षा ऋतु में वर्षा ना हो, तो ऐसे क्षेत्र को हम वृष्टि छाया क्षेत्र या वृष्टि छाया तट कहते हैं। और उसका उदाहरण तमिलनाडु का कौन सा तट है? कोरोमंडल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, कोरोमंडल तट। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोरोमंडल तट। ठीक ना, बात समझ में आई? चलिए, तो ये कौन सा हो गया? ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देख लीजिएगा। अट्ठारह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है उच्च से निचले स्तर की ओर, निचले से उच्च स्तर की ओर, उपभोक्ता से उत्पादक की ओर, इनमें से कोई नहीं, बताने की कोई आवश्यकता नहीं। पारिस्थितिकी तंत्र में जो प्रवाह होता है ऊर्जा का, उत्पादक से किसमें होता है? प्रथम में। प्रथम से किसमें होता है? द्वितीयक में। और द्वितीयक से किसमें होता है? तो द्वितीयक के बाद होता है तृतीयक में। तो निचले से कहाँ की ओर होता है भाई? प्रथम निचला, उससे ऊँचा द्वितीय और उससे ऊँचा तृतीयक। तो निचले से कहाँ की ओर होगा? निचले से उच्च स्तर की ओर होगा। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह निचले से उच्च स्तर की ओर होता है। क्वेश्चन नंबर ये था आपका अठारह। चलिए अठारह के बाद आइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं हम लोग। हमने भारत के भूगोल से उठाया है। निम्नलिखित राज्यों में से किसका संबंध गंगा नदी से नहीं है? चलिए जल्दी से कमेंट कीजिएगा। और मुझे नहीं लगता है कि इसका आंसर आप लोगों में से ऐसा कोई होगा जिसको नहीं मालूम होगा। अगर आप मेरी पब्लिक वीडियो भी देखे होंगे, जो पेड बैच के उनकी बात अलग है, पब्लिक वीडियो में जब भी मैं गंगा नदी पढ़ाया हूँ तो बताया हूँ। गंगा नदी भारत के पाँच राज्यों में प्रवाहित होती है। गंगा नदी भारत के पाँच राज्यों में प्रवाहित होती है। किस राज्य से प्रारंभ होती है? उत्तराखंड।
उत्तराखंड के बाद कहाँ जाती है? तो उत्तराखंड के बाद चली जाती है उत्तर प्रदेश। कहाँ चली जाती है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बाद किस राज्य में प्रवाहित होती है? बिहार। बिहार के बाद किस राज्य में चली जाती है? झारखंड। और झारखंड के बाद किस राज्य में चली जाती है? तो झारखंड के बाद पहुँच जाती है पश्चिम बंगाल। तो निम्नलिखित राज्यों में से किसका संबंध गंगा नदी से नहीं है? उत्तराखंड का तो है भाई, पश्चिम बंगाल का भी है, झारखंड का भी है। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। यानी गंगा नदी का संबंध इन चार राज्यों में से किस राज्य से नहीं है? छत्तीसगढ़ राज्य से गंगा नदी का संबंध नहीं है। ठीक ना, बात समझ में आई? चलिए क्वेश्चन नंबर 19 के बाद क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा क्या कह रहा है। ये मैं हालाँकि पढ़ा चुका हूं आपको क्वेश्चन, अभी जब प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में समझाया था उस टाइम मैंने समझा दिया है क्वेश्चन। यदि जैव मंडल में से, जैव मंडल यानी हमारी पृथ्वी, हमारा धरातल जहाँ पर जीव जंतु पाए जाते हों उस मंडल को हम जैव मंडल कहते हैं। यदि जैव मंडल में से CO2 निकाल दी जाए तो सर्वाधिक प्रभावित होंगे। कौन प्रभावित होगा? CO2 किसके लिए महत्वपूर्ण है? CO2 भोजन, भोजन CO2 के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 के द्वारा ही भोजन प्राप्त करते हैं अपना। कौन? पेड़ पौधे। और पेड़ पौधे को हम किस नाम से जानते हैं? तो पेड़ पौधों को हम किस नाम से जानते हैं? तो पेड़ पौधे को हम उत्पादक बोलते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए भोजन का निर्माण करते हैं, हमारे लिए उत्पादक का कार्य करते हैं। तो उत्पादक यानी पेड़ पौधे। अगर वायु हमारे जैव मंडल से CO2 निकाल दी जाए तो सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित होंगे? तो सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे हमारे पेड़ पौधे, यानी उत्पादक हमारे सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे। ठीक है ना? क्वेश्चन नंबर 20 था ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 के बाद क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है नवीन जलोढ़ मृदा को किस क्या कहा जाता है, या नवीन जलोढ़ मृदा किसे कहा जाता है? नवीन जलोढ़ मृदा नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मृदा कहते हैं। नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मृदा कहते हैं। यह भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाती है नवीन जलोढ़ मृदा, सॉरी जलोढ़ मृदा। नदी जब पहली बार अपने द्वारा जो नवीन जलोढ़ मृदा को बहा कर लाती है, नवीन जलोढ़ मृदा को बहा के लाती है, उस नवीन जलोढ़ मृदा को, नवीन, उस नवीन जलोढ़ मृदा को किस नाम से जानते हैं? तो उस नवीन जलोढ़ मृदा को खादर कहते हैं। ऐसा तो है नहीं कि नदी एक ही बार अपने साथ जलोढ़ मृदा को बहा कर लाएगी, वो आज लेके आई, उसके बाद कल लेकर आएगी, उसके बाद अगले दिन लेकर आएगी। तो जो आज आई, मान लीजिएगा ये नदी है, नदी यहाँ पर है, जलोढ़ मृदा को बहा कर लाई, तो ये नवीन जलोढ़ मृदा, और इस नवीन जलोढ़ मृदा को हम खादर कहेंगे। फिर से नदी अपने साथ फिर से जलोढ़ मृदा को बहा के लाई, अब ये जलोढ़ मृदा को यहाँ पर, तो अब ये वाली जलोढ़ मृदा नई है और ये वाली पुरानी है, तो नई जलोढ़ मृदा को खादर कहेंगे। और यही खादर जब प्राचीन हो जाएगा, जब यही खादर प्राचीन हो जाती है तो इसी को नाम दे दिया जाता है, इसी को नाम दिया जाता है बांगर। इसी को क्या नाम दिया जाता है? बांगर। यानी नवीन जलोढ़ मृदा को हम खादर नाम दे देते हैं और जो पुरानी जलोढ़ मृदा हो जाती है उस पुरानी जलोढ़ मृदा को हम बांगर कहते हैं। तो पूछ रहा नवीन जलोढ़ मृदा किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा खादर। सही आंसर इसका हो जाएगा खादर। आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 के बाद क्वेश्चन नंबर 22 की ओर बढ़ते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा किस वर्ष हाथी संरक्षण परियोजना चलाई गई? हाथियों के संरक्षण के लिए केंद्र सरकार के द्वारा किस वर्ष हाथी संरक्षण परियोजना चलाई गई, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो सीधा सा क्वेश्चन है, कुछ समझाने की आवश्यकता नहीं है। 1992 में यह परियोजना प्रारंभ की गई और केंद्र सरकार के द्वारा वर्ष 2010 में हाथी को, किस किस जानवर को, हाथी को राष्ट्रीय विरासत पशु, राष्ट्रीय विरासत पशु, राष्ट्रीय विरासत पशु का दर्जा भी दिया गया। राष्ट्रीय विरासत पशु का क्या दिया गया? दर्जा दिया गया। तो केंद्र सरकार के द्वारा किस वर्ष हाथी संरक्षण योजना प्रारंभ की गई? 1992 में, और इसी को नाम दे दिया गया हाथी को 2010 में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय विरासत पशु या राष्ट्रीय विरासत पशु क्या किया, इसे घोषित किया। आपको याद रखना है दोनों चीजें। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 के बाद क्वेश्चन नंबर 23, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? जहां पर हम वनस्पति का संरक्षण करते हैं, बीएसआई बोलते हैं, ठीक है ना। वनस्पतियों का जहां पर भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण, जहां से हम वनस्पतियों का संरक्षण करते हैं या फिर उनका सर्वेक्षण करते हैं, तो उसका हेडक्वार्टर्स पूछा जा रहा है आपसे। बी बी एस I बोलते हैं, बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है ना। और अब भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर है कोलकाता। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है कोलकाता। हम जो अभी पढ़ाए थे आपको वनों के संरक्षण की या वनों की बात करते हैं तो उसके लिए देहरादून आता है और वनस्पति के लिए आता है आपका कोलकाता। बीएसआई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बीएसआई का मुख्यालय जो है वो आपके कोलकाता में है, बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस हो गया। क्वेश्चन नंबर तेईस के बाद आइए क्वेश्चन नंबर चौबीस पर।
देखिए क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, समझिएगा। एक खाद्य श्रृंखला में भेड़िया खरगोश को खाता है। चलिए ठीक है, भेड़िया, भेड़िया किसको खा गया? तो भेड़िया ने अपना भोजन बनाया खरगोश को, ठीक ना, खरगोश को, खरगोश को खाता है तथा खरगोश घास को खाता है। चलिए खरगोश ने किसको खाया? तो खरगोश ने खा लिया घास को, घास को खाता है। तो भेड़िया का पोषक स्तर क्या है? यानी पूछ रहा है कि भेड़िया किस क्रम का उपभोक्ता है, प्रथम, द्वितीय। तो घास यहाँ पर क्या होगी? घास होगी उत्पादक, और घास को खरगोश खाया तो खरगोश हो गया प्रथम उपभोक्ता, और प्रथम उपभोक्ता को जो खाएगा वो हो गया द्वितीयक, और भेड़िया को जब शेर खा जाएगा तो शेर हो जाएगा तृतीयक। तो भेड़िया इसमें क्या हुआ? भेड़िया इसमें क्या हुआ? तो भेड़िया इसमें हो गया द्वितीयक उपभोक्ता। भेड़िया क्या हो गया? तो भेड़िया इसमें हो गया आपका द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 के बाद क्वेश्चन नंबर 25 समझ में आ गया ना, भेड़िया द्वितीयक उपभोक्ता। प्रत्येक वर्ष 2 फरवरी को हम आर्द्रभूमि दिवस मनाते हैं। पिछली बार हमने कराया था ये क्वेश्चन आपको। कह रहा है उसी आर्द्रभूमि या नम भूमि, नम भूमि से क्या तात्पर्य है, यानी नम भूमि की आपसे डेफिनेशन पूछी जा रही है। नम भूमि से क्या तात्पर्य है? भूमि में जल की मात्रा कम हो, भूमि में जल की मात्रा, देखो बिल्कुल सही बात है, जब हमारी कोई हमारा भूमि है, कोई हमारा धरातल है, और उस धरातल में जब जल की मात्रा अधिक हो जाएगी तो हमारी भूमि कैसी हो जाएगी? आर्द्र हो जाएगी। उस आर्द्र भूमि को ही हमने क्या नाम दे दिया? नम भूमि। तो भूमि में जल की मात्रा अधिक होनी चाहिए, तो उसी भूमि को हम नम भूमि या आर्द्र भूमि, इंग्लिश में वेटलैंड कहते हैं। इसी के संरक्षण के लिए 2 फरवरी को हम विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाते हैं, रामसर सम्मेलन बोलते हैं इसी को हम, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 के बाद आइएगा क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। ये हमने जो आपका सिलेबस देखिएगा अगर आप, तो आपके सिलेबस में एक टॉपिक दिया गया है यातायात एवं संचार व्यवस्था। तो उसी यातायात एवं संचार व्यवस्था से उठाया मैंने। भारत में पहली बार मेट्रो रेल की शुरुआत किस शहर में हुई? मैंने सन नहीं पूछा है, मैं जानता था अधिकांश लोग सन जानते हैं और जो नहीं जानते उनको बता दे रहे हैं। भारत में पहली बार मेट्रो रेल की शुरुआत 1984 में हुई थी इंदिरा गांधी जी के द्वारा, और जिस शहर में की गई उस शहर का नाम है कोलकाता, ठीक ना। अगर राज्य पूछता तो पश्चिम बंगाल, और उसने राज्य नहीं पूछा है, उसने आपसे शहर पूछा है किस शहर में की गई, तो शहर का नाम है कोलकाता। शहर का नाम क्या है? तो शहर का नाम है कोलकाता। तो भारत में पहली बार मेट्रो रेल की शुरुआत किस शहर में की गई, तो किस शहर में की गई? कोलकाता शहर में की गई। अगर राज्य पूछता तो पश्चिम बंगाल, और सन पूछे तो 1984 में की गई थी, ठीक ना। चलिए सिंपल सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 27 पर देखते हैं, ये भी सिंपल है।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, जिसको हम हिंदी में, इंग्लिश में आईसीआर कहते हैं, ICR Indian Council of Agriculture and Research Centre, ठीक ना? Indian Council of Agriculture Council भी बोल सकते हैं हम, ठीक है ना? ऐसा ही बोल सकते हैं, Indian Council of Agriculture and Research, ऐसा ही बोलते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का जो मुख्यालय है वो मुख्यालय इसका दिल्ली में है। कहाँ पर? दिल्ली में है। और ये आईसीआर ही ने हमारी जो मृदा है उन मृदा का वर्गीकरण किया और बताया कि भारत में कुल कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। भारत में आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। तो मिट्टियों का वर्गीकरण आपसे ऐसा ही पूछ लेगा, किस संस्थान के द्वारा, किस विभाग के द्वारा या किस संस्थान के द्वारा या किस परिषद के द्वारा, ऐसा कुछ भी, किस संस्था के द्वारा भारत में कृषि का वर्गीकरण किया जाता है, या कौन सी संस्था भारत में मिट्टी की, कृषि नहीं सॉरी, मिट्टी यानी मृदा का, मृदा का वर्गीकरण करती है, तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। और हेडक्वार्टर्स इसका कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर? तो इसका हेडक्वार्टर्स आपका दिल्ली में है, दिल्ली में है। चलिए हो गया क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के बाद अट्ठाईस, ये तो मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल समझौता का संबंध किससे है? तो 1987 में ओजोन क्षरण को रोकने के लिए, ओजोन परत में जो छिद्र हो रहा है उसको रोकने के लिए मॉन्ट्रियल कनाडा का एक शहर है, यहाँ पर एक सम्मेलन बुलाया गया जिस पे एक समझौता किया गया। उस समझौते को ही मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या मॉन्ट्रियल समझौता कहते हैं। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या मॉन्ट्रियल समझौते का संबंध किससे है? ओजोन परत संरक्षण से। किससे है? ओजोन परत के संरक्षण से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, ओजोन परत संरक्षण से, ठीक ना। चलिए ये क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस था, सिंपल सी क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने के लिए, वन्यजीव संरक्षण, वन्यजीव में जीव जंतु भी आते हैं और यहाँ पर पेड़ पौधे भी समझ लीजिए, वन्यजीव में वन्यजीव और पेड़ पौधे। तो वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है, मेदिना पुरस्कार दिया जाता है, अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार दिया जाता है, पीताम्बर पंत राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है। तो बिश्नोई, इस एक बिश्नोई प्रजाति है या कह सकते हैं बिश्नोई समुदाय के लोगों ने पर्यावरण की सुरक्षा के लिए अपना अहम योगदान दिया। अमृता देवी नाम की एक महिला थी, वृक्षों को काटा जा रहा था, वृक्षों से चिपक जाती थी और बोलती थी कि पहले हमें काटिए तब वृक्षों को काटिए। तो इन्हीं की याद में, इन्हीं की याद में अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार दिया जाता है वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने के लिए। तो इसका कौन सा हो जाएगा, हो गया अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार। और कई बार वो अमृता देवी नाम नहीं देता है, कई बार वो नाम देता है बिश्नोई पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है, वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है बिश्नोई पुरस्कार, ठीक ना। चलिए आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है और फुल एनर्जी के साथ आंसर देना है आपको।
निम्न में से कौन सा मूँगा चट्टान का क्षेत्र नहीं है? यहाँ पर मूँगा चट्टान का मतलब यहाँ पे प्रवाल भित्ति से है, प्रवाल भित्ति। और मैंने आपको बताई है कि भारत में चार स्थानों पर प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। मन्नार की खाड़ी में प्रवाल भित्ति पाई जाती सही है, अंडमान निकोबार में प्रवाल भित्ति पाई जाती सही है, लक्षद्वीप में प्रवाल भित्ति पाई जाती सही है, तो बंगाल की खाड़ी में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है, यानी बंगाल की खाड़ी का संबंध मूना चट्टान, मूँगा चट्टान के क्षेत्र से नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी। अगर बंगाल की खाड़ी के के बाद यदि यहाँ पे कच्छ या खंभात की खाड़ी होती तो ये आंसर सही हो जाता, कच्छ की खाड़ी, ठीक ना। ये आपके महत्वपूर्ण तीस क्वेश्चन रहे आज, ठीक ना। ये आज के महत्वपूर्ण तीस क्वेश्चन रहे। अभी भी मौका है, जो लोग हमारे हमारे यहाँ जो बैच चलाया जा रहा है UPTET आगामी जिसकी परीक्षा होने वाली बहुत बड़ी परीक्षा है, अभी भी आपके पास मौका है। यदि आप उस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एट थ्री एट टू एक नंबर जारी किया गया संस्था की ओर से, eight three eight two nine double six nine double six double nine double seven nine double seven nine एक नंबर जारी किया गया है संस्था की ओर से eight three eight two nine six six seven seven nine, ठीक ना। एक बार मैं और रिपीट कर रहा हूँ, eight three eight two nine double six double seven nine. हाँ, इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप के माध्यम से, याद रखिएगा, व्हाट्सएप के माध्यम से आपको इस पर U P T E T, U P T E T entry लिखकर सेंड कर देना है, U P T E T E N T R Y, U P T E T entry लिखकर सेंड कर देना है। हमारी जो काउंसलर्स हैं वो आपको संपर्क करेंगे और एडमिशन में बैच में कैसे एडमिशन दिलाया जाएगा, कब से क्लासेस चल रही हैं, कैसे क्लासेस चल रही हैं, क्या क्या प्रोसेस है, वो सब कुछ आपको समझा दिया जाएगा, ठीक ना। चलिए तो आज यहीं रख लेते हैं, फिर नेक्स्ट सीरीज में मिलते हैं आपसे। तब तक के लिए थैंक यू, अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।